दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा विधानसभा चुनाव के बाद आज हरियाणा विधानसभा का अधिवेशन भी शुरू हो गया और हरियाणा विधानसभा अधिवेशन की एक प्रमुख बात जो रही वो ये रही कि इस अधिवेशन के अंदर congress बिना अपने किसी नेता के विधानसभा के अंदर है, मैदान में है। विधानसभा को भी अगर कहें तो एक मैदान है वो, जहां पर पक्ष और विपक्ष जनता के हितों की या अपने हितों की अपनी आपसी बातचीत को लेकर के आगे रखते हैं। मैदान मैंने इसलिए कहा कि जहां पर किसी भी प्रकार की चर्चाएं होती हों, बहस होती हों, भिड़ंत होती हों, वो सब अखाड़े होते हैं, सब मैदान होते हैं। कोई कुश्ती का अखाड़ा होता है, कोई राजनीति का अखाड़ा होता है। इसका मतलब मैदान या अखाड़ा ये नहीं कि सब जगह चित्त और पट का खेल चलता हो, और चित्त पट भी वो जो कुश्ती के अंदर होती हो। राजनीति का अखाड़ा अलग हुआ करता है। तो विधानसभा के अंदर आज Congress Party अपने नेता के बिना मौजूद थी। Congress Party का कोई नेता आज विधानसभा में नहीं था। सभी जो सैंतीस विधायक चुने गए हैं Congress Party के, अगर मैं कह दूं कि वो सभी नेता थे, क्योंकि जब तक नेता विपक्ष तय नहीं होगा और पार्टी के अंदर सीएलपी लीडर congress की जो लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर जो सदस्य हैं उनका जो नेता तय नहीं होगा तब तक वो विपक्ष का नेता नहीं माना जाएगा। congress का विपक्ष का नेता ना होने पर जहां congress के नेताओं को सफाई देनी पड़ी, वहीं भारतीय जनता पार्टी के नेता, भारतीय जनता पार्टी के जो बड़े पदाधिकारी हैं वो कहते हैं क्योंकि congress अवसान के दौर में है इसलिए उनको सभी समस्याएं आ रही हैं। विधानसभा के अंदर आज congress की तरफ से जो बोलने वाले लोग थे, बोलने वाले नेता बड़े थे जो, उनमें भूपेंद्र सिंह हुड्डा थे, उनमें अशोक अरोड़ा थे, उनमें और तमाम नेता थे। और भारतीय जनता पार्टी की तरफ से जो बात रखने वाले लोग थे उनमें भी तमाम नेता थे। लेकिन जो प्रमुख बात थी, सदन के नेता के रूप में नायब सिंह सैनी मौजूद थे, तो फिर विपक्ष के नेता के तौर पर किसी चेहरे के नाम पर मोहर अभी तक नहीं लगी थी। खबर नवीसों ने जब पूछा पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा से, congress के बड़े नेता, उनसे पूछा कि विपक्ष का नेता तय क्यों नहीं हुआ, तो उल्टा बिगड़े मीडिया कर्मियों के साथ ही। भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने कह दिया कि ऐसा कौन सा कोई पहली बार हो रहा है, और उदाहरण दे दिया कर्नाटक का कि कर्नाटक के अंदर जब सरकार बन गई थी भारतीय जनता पार्टी की और congress वहां विपक्ष में थी, तो वहां पर उन्होंने कहा कि कई महीनों तक विपक्ष का नेता यानी कि सीएलपी लीडर तय नहीं हुआ था। सुनिए क्या कह रहे थे भूपेंद्र सिंह हुड्डा।
पार्टी ने प्रस्ताव करके दे रखा है हाईकमांड को, बन जाएंगे। ये अब ये कौन सवाल उठा रहा है इस बात को? कौन? कोई इनफाइटिंग नहीं। कर्नाटक में इनफाइटिंग थी क्या? मई में सिद्धारमैया मुख्यमंत्री बने, नवंबर में लीडर ऑफ अपोजिशन चुना गया था। कोई नहीं बात है।
चाहते हैं कि आप।
सवाल इस बात का जब कोई किसी को कोई दिक्कत नहीं है, हमने प्रस्ताव पास करके हाईकमांड पे छोड़ रखा है।
तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा कह रहे थे कि इसमें किसी को ज़्यादा परेशान होने की बात नहीं है कि अगर उनका कोई नेता वहां मौजूद नहीं था, विपक्ष के नेता के रूप में वहां अगर कोई मौजूद नहीं था। वहीं दूसरी तरफ Haryana प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष मोहनलाल बड़ौली आज पलवल थे। जो भारतीय जनता पार्टी का जो सदस्यता अभियान चल रहा है उसको गति देने के लिए, उसकी समीक्षा करने के लिए, कार्यकर्ताओं को संदेश देने के लिए, कार्यकर्ताओं को विधानसभा चुनाव जीत की बधाई देने के लिए पलवल आज प्रवास था मोहनलाल बड़ौली का, जो भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं। और पलवल प्रवास के दौरान जब हमने उनसे बात की और उनसे पूछा कि आपको क्या लगता है कि Congress Party अपना नेता क्यों नहीं तय कर पाई, तो उसके जवाब में जो कहा मोहनलाल बड़ौली जी ने, पंडित मोहनलाल बड़ौली ने कहा कि क्योंकि congress अवसान के दौर में है। उन्होंने कहा कि congress ने Haryana प्रदेश को हमेशा छला है, Haryana प्रदेश के साथ में छल वाला व्यवहार किया है और इसलिए उसको भुगत रही है congress. सुनिए क्या कहा मोहनलाल बड़ौली ने।
Congress Party दिशाहीन है, नेतृत्व विहीन है और Congress Party जिस प्रकार का आचरण उनके नेताओं का जनता के साथ है, जिस प्रकार से Congress Party ने इस देश को लूटने का काम किया, देश की जनता के सामने झूठ बोलने का काम किया, देश की साधारण जनता को गुमराह करने का प्रयास किया, ये उस congress का किए हुए पाप की सजा congress को मिल रही है। Congress Party ने देश की जनता के साथ बहुत बड़ा विश्वासघात किया। जो गरीब का हक था उसमें भ्रष्टाचार करने का काम congress की सरकारों ने किया। और सबसे बड़ा काम जो आज Congress Party है वो झूठ बोलने में मास्टर है। और जो सबसे बड़ी महाभ्रष्ट पार्टी इस देश में आम आदमी पार्टी, केजरीवाल की पार्टी, उसके साथ मिलकर जिस प्रकार से congress ने राजनीति करने का प्रयास किया, जम्मू कश्मीर में जिस प्रकार से जो देश विरोधी राजनीतिक ताकतें हैं उनके साथ मिलकर सरकार चलाने का काम किया और देश के लोकतंत्र को कमजोर करने का जो काम congress ने किया है, ये उसकी सजा congress को इस देश की जनता ने दी है। और congress के नेताओं का जो भ्रष्ट आचरण है, congress के नेता जिस प्रकार से एक दूसरे पर आरोप लगाने का काम करते हैं और सब कुछ जनता जानती है, जनता जनार्दन है।
तो मैं आपको जो बता रहा था कि Haryana विधानसभा में विपक्ष के नेता को लेकर के जहां Congress Party की चिंता होनी चाहिए, लेकिन उनमें कोई चिंता की बात सामने नहीं आ रही। भूपेंद्र सिंह हुड्डा तो बड़ा स्पष्ट कह रहे हैं कि कोई नई बात नहीं है अगर हमारी पार्टी का कोई नेता तय नहीं हुआ। मैं आपको बता दूं कि हरियाणा विधानसभा का जो चुनाव हुआ, जिसका चुनाव का परिणाम आया 8 अक्टूबर को, और जब haryana की जनता ने चुनाव परिणाम दिया तो फिर मैंडेट दिया। वो मैंडेट ये था कि भारतीय जनता पार्टी सरकार चलाए, भारतीय जनता पार्टी को 48 विधायक दिए। और Congress Party के लिए जो मैंडेट मिला वो ये था कि congress एक विपक्ष की भूमिका निभाए, congress विपक्ष में बैठे और congress को 37 विधायक मिले। भारतीय जनता पार्टी का सदन का नेता जो उन्होंने चुनना था, अपना मुख्यमंत्री का जो चेहरा जिसको बनाना था, यानी कि जो भारतीय जनता पार्टी विधायक दल के नेता का चयन होना था, क्योंकि वही प्रदेश के मुख्यमंत्री होते, तो उस काम को करने में भारतीय जनता पार्टी को 8 दिन लगे। और उसके साथ ही उन्होंने तय कर दिया अपना मुख्यमंत्री फेस नायब सिंह सैनी को मुख्यमंत्री जो पहले से ही घोषित थे, और उनकी शपथ हो गई, सरकार अब चलनी शुरू हो गई। लेकिन Congress Party जिसको मैंडेट मिला था कि विपक्ष में बैठ करके haryana की जनता की आवाज़ बने, और इसके साथ साथ जिनको जिम्मेदारी मिली थी कि वो सरकार पर पूरा अपना दबाव बना करके रखें, अगर सरकार कहीं निरंकुश हो तो ध्यान रखें, लेकिन पहला विधानसभा अधिवेशन निकल गया जाएगा। आज पहला दिन उसका हो गया। जो ड्यूटी, जो जिम्मेदारी दी थी Congress Party को, उसका तो निर्वहन करने में Congress Party के लोग पूरी तरह सक्षम नहीं हुए। विधानसभा के अंदर विपक्ष का नेता अगर नहीं है तो फिर तय नहीं हो पाता कि आखिर किसकी अगुवाई में बायकाट होगा, किसकी अगुवाई में बात की जाएगी, किसकी अगुवाई में कौन तय करेगा नेता के रूप में कि अब कौन बोलेगा, अब किसका नंबर आएगा, ये सारी बातें हुआ करती हैं। लेकिन इसे आप congress का दुर्भाग्य कहें और या फिर haryana की जनता का, खासकर जिन लोगों ने Congress Party को वोट दिया, जिन्होंने Congress Party के नेताओं को अपना नुमाइंदा चुना, जो 37 विधायक बने, उनके लिए कि विधायक चुनने के बावजूद भी Congress Party नेता विहीन पार्टी होकर के रह गई। वैसे इस चुनाव के अंदर जो विधानसभा चुनाव हुआ, ये आज मेरी भारतीय जनता पार्टी के एक बड़े नेता से बात हो रही थी, ये जिस प्रकार से चुनाव चौंकाने वाला था, चुनाव परिणाम चौंकाने वाले थे, कुछ वैसे ही फैसले हो रहे हैं आगे, चाहे वो पक्ष के हों चाहे विपक्ष के हों। और विपक्ष के लिए जो सबसे बड़ा फैसला उनको करना था, अपना नेता चुनना, जो कि प्रदेश की जनता का राइट भी है और Congress Party का राइट भी है कि अपने किसी नेता को, किसी चेहरे को बतौर नेता विपक्ष फाइनल करके, तय करके वो विधानसभा में भेजें, ताकि उनकी अगुवाई में सारे विधायक काम करें। मैं आपको बताता चलूं कि लोकतांत्रिक प्रणाली के अंदर haryana में भी ऐसा हुआ, कई देशों में ऐसा चलता है कि जिस प्रकार से सदन बनता है तो एक तरफ सदन में सत्ता पक्ष होता है, दूसरी तरफ विपक्ष हुआ करता है। जिस प्रकार एक सदन का नेता होता है, सामने सदन के अंदर विपक्ष का नेता हुआ करता है। जैसे सदन का नेता अपना मंत्रिमंडल बनाता है, अपनी वजारत बनाता है, जैसे नायब सिंह सैनी बने, मुख्यमंत्री बने और उन्होंने अपने सारे वजीर बना दिए, तेरह मंत्री उनके साथ में है, चौदहवें मुख्यमंत्री। तो इसी तर्ज पर ही कई ऐसे देशों के अंदर ये परंपरा है और ऐसा haryana में भी हुआ था दोस्तों। पिछले दिनों जब भूपेंद्र सिंह हुड्डा हरियाणा विधानसभा में विपक्ष के नेता थे तो ऐसा हुआ था कि शैडो मंत्रिमंडल बनाया जाता है, यानी कि सदन के नेता ने अपनी सरकार बनाई तो विपक्ष का नेता एक शैडो मंत्रिमंडल, शैडो कैबिनेट बनाता है जो नज़र रखती है सभी डिपार्टमेंट्स पर। लेकिन यहाँ तो Congress Party को विपक्ष का, अपनी पार्टी का, सीएलपी का लीडर चुनने में ही पसीने छूट रहे हैं, तो फिर आगे आखिर वो आगे आने वाले समय के सरकार को कैसे घेर पाएंगे, कैसे जनता की आवाज़ बन पाएंगे, कैसे जनता की आवाज़ को उठा पाएंगे। हालांकि Congress के नेताओं ने अब कह दिया है, क्योंकि उनके पार्टी का आला कमान जो Congress के बड़े नेता हैं वो झारखंड, महाराष्ट्र और बाकी राज्यों में चल रहे विधानसभा के उपचुनाव उनमें व्यस्त है। जब वहाँ से फ्री होंगे तो फिर सोचेंगे कि haryana के अंदर किसको विपक्ष का नेता बनाया जाए। वैसे दोस्तों, आपको क्या लगता है कि क्या ये चुने हुए जनप्रतिनिधि जिनको जनता ने चुना, खासकर विपक्ष के नुमाइंदे, अगर वो अपना नेता चयन नहीं करते हैं विधानसभा के अंदर, अगर तरीके से ढंग से जिस प्रकार से प्रोटोकॉल सभी होते हैं उस प्रकार से क्या वो आवाज़ उठा पाएंगे? और सबसे प्रमुख बात कि क्या ये जनता के अधिकारों पर, जनता के हकों पर किसी न किसी प्रकार से कुठाराघात नहीं है? और अगर ऐसा होता है तो फिर आप इसके लिए कितना जिम्मेदार मानते हैं और कौन से Congress के नेता को मानते हैं? क्या प्रदेश इकाई और या फिर केंद्रीय नेतृत्व कौन जिम्मेदार है? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।